हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं आखिर एक न्यू यूट्यूब चैनल किस तरीके से बनाते हैं, इसी के साथ में न्यू यूट्यूब चैनल बनाकर और हम किस तरीके से अर्निंग कर सकते हैं 2024 में। इसी के साथ में हम जानेंगे कि आखिर हमें चैनल किस टॉपिक पर बनाना चाहिए, इसी के साथ में चैनल का नेम क्या रखना चाहिए, इसी के साथ में चैनल को सर्च में किस तरीके से लेके आना है। आखिर YouTube के बारे में आपको कुछ भी पता नहीं है तो एक ही इस वीडियोस में आप सीख जाएंगे ए टू जेड जानकारी, ताकि अपने YouTube channel को किस तरीके से मैनेज करना है, किस तरीके से वीडियो अपलोड करना है। आज की इस वीडियोस में हम ये भी जानेंगे कि अगर आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है तो आप यहां पर अपना YouTube channel शुरू कर सकते हैं। इसी के साथ में और आप अपना फेस भी दिखाना नहीं चाहते हैं तब भी आप अपना YouTube channel शुरू कर सकते हैं और आप उससे लाखों रुपए मंथली के कमा सकते हैं। तो किस तरीके से कमा सकते हैं आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं।
सबसे पहले आप अपनी मेल बनाएंगे। हूँ यहाँ पर हम क्रेडिट अकाउंट, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर मिल जाते हैं दो, जैसे कि बिजनेस और पर्सनल। तो हम यहाँ पर पर्सनल पर सिंपली क्लिक करेंगे, जैसे कि फॉर my personal use, मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में हम यहाँ पर फर्स्ट नेम डालेंगे, तो मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम डाल देता हूँ, जो भी आपका नाम है, ठीक है, वो आप यहाँ पर डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, पर आप सिंपली क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में मंथ आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद में डे सिलेक्ट करेंगे और आपको यहाँ पर ईयर सिलेक्ट कर लेना है। जेंडर आप अपना यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपनी मेल यहाँ पर यानी कि खुद से बनाएंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ पर मोबाइल नंबर यूज करना चाहें तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर भी यूज कर सकते हैं। तो चलिए यूज मोबाइल नंबर पर हम सिंपली क्लिक करेंगे, क्योंकि मोबाइल नंबर को हम इसलिए सिलेक्ट करते हैं क्योंकि इसमें हमारा मोबाइल नंबर भी ऐड हो जाएगा, ताकि कभी भी कोई भी दिक्कत होती है अकाउंट रिकवरी की या कुछ भी, तो हम बहुत ईजिली तरीके से रिकवर कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर यूज मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर यस यूज नंबर, ठीक है, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर ऑटोमेटो अगर पकड़ता है तो ठीक है, नहीं पकड़ता है तो अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। आपका मोबाइल नंबर डालने का यहाँ पर ऑप्शन आता होगा, ठीक है। उसके बाद में आपकी जो मेल है वो ये रहेगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आपको यहाँ पर कंटिन्यू क्रेडिट, ठीक है, तो आप यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे, एग्री पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, अपना यहाँ पर एक पासवर्ड एंटर करेंगे। उसके बाद में जो आपकी मेल है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर बन जाएगी। अगर आप अपनी मेल एड्रेस के लिए एडिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो चलिए मुझे यहाँ पर करने की ज़रूरत नहीं है, मैं नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में हम यहाँ पर एग्री पर सिंपली क्लिक करेंगे।
उसके बाद में जो हमारी मेल है वो यहाँ पर बन चुकी है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बिल्कुल न्यू मेल है।
मैंने यहाँ पर अपनी मेल और पासवर्ड डालकर यहाँ पर लॉगिन कर लिया है। मैं यहाँ पर चलिए सेव कर देता हूँ। आप सेव करना चाहें कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन मिला है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। डैशबोर्ड में आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। अपनी ईमेल के लोगो पर आपको सिंपली क्लिक करना है। आपके सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पर मिल रहा है क्रेडिट ए चैनल, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको यहाँ पर अपने चैनल का नेम और लोगो, ठीक है, इसी के साथ में हैंडल। अब आपको यहाँ पर अपने चैनल का सबसे पहले हैंडल लेना सही ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। और आपको अपने चैनल का नेम कुछ ऐसा यूनिक रखना है अपने कंटेंट से रिलेटेड, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो जैसे कि अगर आप अपने नेम से रखना चाहें तो अपने नेम से ही भी रख सकते हैं, और इसी के साथ में आप चाहते हैं कि भाई नहीं, जो हम कंटेंट डालें उसी के ही नेम से रहे, तो आप उसी के ही नेम से यहाँ पर भी रख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ वार्ड। अब ये नेम होगा तो मिल जाएगा, ये इस नेम से चैनल पहले ही बना हुआ है यूट्यूब पर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर वार्ड टू इस तरीके से देखते हैं, इस नेम से भी बना हुआ है। उसके बाद में हम यहाँ पर कुछ नया देंगे नेम, इस नेम से अभी तक चैनल नहीं बना है। फाइव, ये ठीक है, ठीक है, वार्ड ए आई, ठीक है, फाइव, तो हम इसे रख देते हैं। इसी के साथ में इसी का ही नेम देंगे अपने चैनल को, जैसे कि मैं यहाँ पर नेम दे देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्रेडिट ए चैनल, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। ये काम मैं आपको मोबाइल पर इस, इस वजह से करके दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को करने में आसानी हो जाए, ठीक है। क्योंकि जिस तरीके से मैं बताऊंगा, अगर आप उसी तरीके से चैनल को बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा चैनल बनेगा और 2024 में आप ग्रो कर पाएंगे, ठीक है। अब इस नेम को अगर आप सर्च भी करते हैं तो आपका समझो यूट्यूब पर अभी से सर्च में आने लगेगा चैनल, ठीक है। वो किस तरीके से आएगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चैनल की अभी बहुत सारी सेटिंग्स हैं, वो आपको यहाँ पर समझ लेना है। प्रोफाइल का आइकन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर मिलेगा यूट्यूब स्टूडियो, इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने आ जाता है welcome to YouTube studio. Continue पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर क्लोज कर देना है, फिर क्लोज कर देना है। आपको यहाँ पर अपलोड वीडियो का ऑप्शन आ रहा है, चैनल एनालिटिक्स का ऑप्शन आ रहा है। इसी के साथ में यहाँ पर व्यूज कितने हैं और वॉच टाइम कितना है, टॉप वीडियो कौन सी है, इसी के साथ में आपके सब्सक्राइबर्स कितने हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यूट्यूब की तरफ से अगर कोई भी लेटेस्ट न्यूज आती है तो वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। जो भी बदलाव होंगे वीडियो में या फिर जो भी पॉलिसी में बदलाव होंगे वो आपको यहाँ पर उसका अपडेट देखने को मिल जाएगा। ऊपर में आपको ये तीर का आइकन देखने को मिल रहा है, यहाँ से आप वीडियो को अपलोड कर सकते हैं, लाइव भी आप यहीं से ही कर सकते हैं। आपके 1000 सब्सक्राइबर्स होना चाहिए तभी आप लाइव कर पाएंगे। इसी के साथ में अब हम यहाँ पर अपने चैनल को कस्टमाइज करेंगे। कस्टमाइज किस तरीके से करना है, यहाँ पर मिलेगा हमें डॉलर के नीचे आइकन कस्टमाइज का, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, इनके बारे में समझ लेते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर मिल जाता है डैशबोर्ड का, तो डैशबोर्ड तो ये है ही, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिलेगा कंटेंट का ऑप्शन, ठीक है। ये जितनी भी वीडियो होंगी वो आपको इस यहाँ पर आपको वो लिस्ट देखने को मिल जाएगी। जो भी आपके वीडियो पर कमेंट आएंगे वो भी आपको यहीं पर ही देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ में आप यहाँ पर फिल्टर भी कर सकते हैं कमेंट्स के लिए, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सबटाइटल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। अब ये सबटाइटल्स आखिर किस तरीके से काम करते हैं, जैसे कि अगर आपकी वीडियो HINDI में है तो आप उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करके और जो आपकी वीडियो बनेगी उसके आगे लिखा हुआ आता रहेगा इंग्लिश में। इससे ये बेनिफिट होता है, अगर आपकी वीडियो HINDI में है और आपकी जो सबटाइटल्स इंग्लिश में पड़े हुए हैं और वो जैसे कि बड़ी कंट्रीज में जाती हैं, जैसे कि यूएसए है, तो वहाँ HINDI नहीं चल पाती है, HINDI कुछ लोग नहीं समझ पाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर इंग्लिश लोग ज़्यादा समझते हैं और आपकी वीडियो वहाँ चलेगी तो जो सामने लिखा हुआ इंग्लिश में आएगा वो पढ़ लेंगे और आप जो भी समझाना चाहते हैं वीडियो में आप समझ जाएंगे, ठीक है, देखने वाले। उसके बाद में आपको यहाँ पर मिल जाता है सी, तो इसमें यह है अगर आपकी वीडियो को कोई भी चोरी करता है या फिर डाउनलोड करता है, वो कहीं पर भी पब्लिश करता है, तो आप इसमें देख सकते हैं कि किसने कितनी वीडियो आपकी चोरी की है और आखिर कितने व्यूज और कितनी अर्निंग वो कर चुका है, ठीक है। यहाँ पर आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनेटाइजेशन, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ शॉर्ट से रिलेटेड देखने को मिल रहा है और इसी के साथ में चैट मिल जाती है। अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप यहाँ पर सपोर्ट ले सकते हैं। यहाँ पर आपका जो पैसे कमाने के लिए आपको यहाँ पर 1000 सब्सक्राइबर चाहिए होंगे, 4000 जो घंटे हैं वो कंप्लीट चाहिए होंगे, तीन दिन में, ठीक है। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा क्राइटेरिया मुश्किल है, पर यहाँ पर नामुमकिन बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से इसे कंप्लीट करना है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर 10 मिलियन व्यूज, यानी कि अगर आप 90 दिन में 10 मिलियन व्यूज कर लेते हैं और आप 1000 सब्सक्राइबर्स कर लेते हैं, तब आप यहाँ पर मोनेटाइजेशन आपका शॉर्ट चैनल के द्वारा हो जाएगा। या फिर आप 1000 सब्सक्राइबर 4000 घंटे कर लीजिएगा तो आप लॉन्ग वीडियो के थ्रू यहाँ पर अपने चैनल को मोनेटाइजेशन करवा सकते हैं। इसी के साथ में अभी कुछ अपडेट आया है, अगर आप यहाँ पर हाफ मोनेटाइजेशन करा लेते हैं तो आपके जो वीडियो पर ऐड है उनकी कमाई नहीं मिलेगी, पर स्पॉन्सरशिप की आपको कमाई मिलती रहेगी। तो उसमें यह है कि आपके 500 सब्सक्राइबर्स हैं या फिर आपके 3000 घंटे कंप्लीट हो चुके हैं तो आप यहाँ पर हाफ मोनेटाइजेशन करवा सकते हैं। इसी के साथ में अब आ जाता है यहाँ पर कस्टमाइज का ऑप्शन, ठीक है। तो हम कस्टमाइज वाले ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमें मिल जाएगा बेसिक इंफॉर्मेशन, ठीक है। इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। आपका जो हैंडल है वो तो आपने यहाँ पर सेव कर ही लिया है, तो यहाँ पर हालांकि सेट करने का ऑप्शन आ रहा है, तो 14 दिन में आप एक ही बार सेट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन है तो आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में कुछ लिख सकते हैं। अब ये क्या यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है, जो आपका यूट्यूब चैनल कोई ओपन करेगा और अबाउट सेक्शन में जाएगा तो वहां पर वो पढ़ सकता है। मैंने अपना यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिख दिया है अपने यूट्यूब चैनल के बारे में, जैसे कि इस चैनल पर आपको सदा गेमिंग से ही रिलेटेड वीडियो मिलेंगी, तो मैंने यहाँ पर गेमिंग से रिलेटेड लिख दिया है, ठीक है। यहाँ पर अपने जो चैनल के लिंक है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ में आप अगर आप किसी भी सोशल मीडिया की लिंक ऐड करना चाहें तो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसमें आप कम में कम 5 लिंक ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर आप बिजनेस कोई ईमेल आईडी यहाँ पर देना चाहें तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। या फिर आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी अपनी ईमेल आईडी का जो एड्रेस है वो यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ये आपको सारे ऑप्शन बता दिए हैं। अगर आपको अपनी वीडियोस के लिए फ्री म्यूजिक चाहिए या फ्री सॉन्ग चाहिए तो वो आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि ये आइकन देखने को मिल रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप अपनी वीडियोस के लिए यहाँ पर फ्री म्यूजिक वगैरह यहाँ से ले सकते हैं। आप यहाँ पर प्ले करके भी देख सकते हैं। तो इस समय शायद आपको आवाज ना आती हो क्योंकि मेरी महक यहाँ पर लगी हुई है, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है नीचे, तो सेटिंग्स पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर करेंसी है वो आपकी डॉलर में रहेगी, यानी कि जो पैसे आएंगे वो आपके डॉलर में आएंगे, ठीक है। तो ये अच्छा है, तो आप इसे करेंसी को डॉलर में ही रहने दीजिए। उसके बाद में चैनल पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको चैनल का ऑप्शन मिल जाता है। चैनल के कीवर्ड डालेंगे, ठीक है, यानी कि कौन से देश से हैं आप वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ इंडिया।
मैंने इंडिया सेलेक्ट कर दिया है। यहाँ पर अपने चैनल से रिलेटेड कीवर्ड डालेंगे, ठीक है। आखिर आपका चैनल है वो किस नेम से है और लोग क्या क्या नेम से सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पर अपने चैनल के बारे में जितने भी कीवर्ड डालना चाहें आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ वार, इस तरीके से आप यहाँ पर ऐड कर देंगे। उसके बाद में आपको यहाँ पर सेव का ऑप्शन मिल गया है, आप यहाँ पर सेव भी कर देंगे। उसके बाद में अपलोड डिफॉल्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि वीडियो में हमें हर बार में अपना डिस्क्रिप्शन है वो लिखना ना पड़े या फिर आपको सेटिंग कम करनी पड़े, तो वो चीज़ आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं। टाइटल अपनी वीडियो का आप हर बार में डालेंगे क्योंकि ये अलग-अलग टाइप की जो वीडियो है वो आपकी रहेंगी, तो और टाइटल को आप यहाँ पर ऐसे ही छोड़ देंगे। डिस्क्रिप्शन आप लिखना चाहें तो वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसी के साथ में विजिबिलिटी पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर प्राइवेट अनलिस्टेड रख सकते हैं। टैग आपको ऐसे ही रहने देना है। अब जब भी आप अपनी वीडियो अपलोड करे करेंगे तो वो प्राइवेट ऑटोमेटो ही हो जाया करेगी, ठीक है। जो भी आप सेटिंग यहाँ पर कर देते हैं वो ऑटोमेटो रहेंगी हर बार के लिए, ठीक है। तो इस बात को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद में डिफॉल्ट है और उसके बाद में एडवांस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कमेंट, ठीक है। कुछ लोग कमेंट जो आते हैं उन्हें आप नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ से ऑफ कर देंगे और आपको शुरू में जो कमेंट है वो रखना ही चाहिए, ठीक है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर कुछ चीजें मिल जाती है। आपकी वीडियो की लैंग्वेज क्या है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो अपनी वीडियो की यहाँ पर आप लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे और इसी के साथ में टाइटल की लैंग्वेज आप रखेंगे, जैसे कि HINDI रखना चाहते हैं, इंग्लिश, तो वो चीज़ आप यहाँ पर सारी चीजें सिलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे कि मेरी यहाँ पर लैंग्वेज है वो है यहाँ पर HINDI, ठीक है। तो मैं यहाँ पर HINDI को सिलेक्ट कर लूंगा। उसके बाद में लैंग्वेज आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। आपकी वीडियो किस लैंग्वेज में है, तो मेरी वीडियो HINDI में है तो मैं यहाँ पर HINDI सिलेक्ट करूंगा। उसके बाद में हम सेव कर देंगे। इससे यह है कि YouTube के एल्गोरिथम सिस्टम को पता चलेगा कि हाँ ये वीडियो HINDI में है, तो वो जो HINDI में जो लोग वीडियो देखते होंगे उन्हीं के पास पहुंचाएगा और आपके चैनल की जो रीच है वो अच्छी रहेगी, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ से बैक करेंगे। उसके बाद में हम YouTube एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और अपनी प्रोफाइल पर जाएंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं चैनल कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद में हम व्यू चैनल पर सिंपली क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर मिल जाता है मोर अबाउट चैनल, ठीक है। या फिर आपको यहाँ पर पेंसिल का आइकन मिल रहा है, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। अब आपको अपने चैनल का लोगो और इसी के साथ में बैनर सेट करना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर अपने चैनल का लोगो और बैनर सेट करेंगे। तो हम लोगो में क्या करेंगे, अपने यहाँ पर कोई भी फोटो ले लेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर वर्ड है तो मैं यहाँ पर एआई से रिलेटेड है तो मैंने यहाँ पर एआई से रिलेटेड एक फोटो ले ली है, ठीक है। आपके पास फोटो नहीं है तो आप फ्री फोटो आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सेट कर दिया है। उसके बाद में आपको यहाँ पर बैनर, ठीक है, यानी कि जो पीछे का फोटो है वो आपको यहाँ पर सेट करना है। चलिए तो हम यहाँ से इसे कट करते हैं। कट करने के लिए अब आपको एक एप्लीकेशन को यूज करना है। यूज कौन सी एप्लीकेशन को करना है, लोगो पिट एप्लीकेशन। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर थ्री लाइन पर सिंपली क्लिक करना है। क्रिएटर्स पर आपको सिंपली क्लिक करना है। आपको यहाँ पर मिल जाएगा यूट्यूब कवर, ठीक है। यहाँ पर आपको बिल्कुल सही तरीके से बना लेना है। इस पर मेरी पहले ही वीडियो बनी हुई है, तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। उस वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया है कि आखिर किस तरीके से अपने यूट्यूब चैनल का बैनर बनाना है, तो इसे मुझे बताने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक करूंगा और उसके बाद में अपनी गैलरी में से अपने बैनर को यहाँ पर ले लूंगा। तो मैंने यहाँ पर अभी बैनर नहीं बनाया है, तो मैं यहाँ से कोई भी फोटो को ले लेता हूँ अपनी गैलरी से, ठीक है। अगर आपकी फोटो यहाँ पर सेट नहीं हो रही है तो आपको उसी फ्रेम में ले जाना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर इसे सही तरीके से बना लेना है, ठीक है। तो जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पर इस तरीके से कर दिया है। उसके बाद में हम इसे सेव कर देंगे, तो जो बैकग्राउंड में फोटो है वो आपकी यहाँ पर लग जाएगी, देख पा रहे हैं। अब आपके चैनल का जो लोगो है वो कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में अब चलिए हम देख लेते हैं कि जो हमारा चैनल है अभी सर्च में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सर्च में लाने के लिए आपको यहाँ पर शुरू में अभी सर्च में यहाँ पर नहीं आता होगा, तो इसके लिए आपको करना क्या है, अपने मैं यहाँ से बैक करूंगा। बैक करने के बाद हम यहाँ पर सर्च बार में जाएंगे यूट्यूब एप्लीकेशन में, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर सर्च बार में देखेंगे अपना चैनल सर्च करके, ठीक है, इस तरीके से। तो ये बहुत ही जल्द सर्च में आ जाएगा और अभी आपका सर्च में इस तरीके से नहीं आ रहा है, तो आपको यहाँ पर हमेशा एट the rate लगाना है, ठीक है। और आपका चैनल समझो फटाफट सर्च में आने लगेगा। देख सकते हैं ऊपर में ही सर्च में जो आपका चैनल है वो आ रहा है, ठीक है। क्योंकि अभी हमारे चैनल पर ना तो कोई वीडियो है ना तो कुछ भी, अभी हमारा चैनल है वो कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है। इसके बाद में चैनल को किस तरीके से बनाना है वो आप सीख गए, बैनर किस तरीके से बनाना है, लोगो किस तरीके से बनाना है, चैनल का नेम किस तरीके से रखना है, इसी के साथ में चैनल का हैंडल किस तरीके से सेट करना है। अब आपको जानेंगे, अब आपको सीखना है कि अपने चैनल पर किस तरीके के कंटेंट अपलोड करना चाहिए। आपको किसी का भी कंटेंट चोरी नहीं करना है, क्योंकि काफी लोगों के मन में ये सवाल होगा बस हम सॉन्ग यहाँ से कहीं से डाउनलोड करेंगे और बस हम यहाँ पर अपलोड कर देंगे। कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ सॉन्ग होते हैं वहां से किसी के लैपटॉप से ले लेते हैं और वो सॉन्ग कॉपीराइट होते हैं, तो आखिर जब भी आप अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करते हैं तो वहां पर आपको मेल देखने को मिल जाता है या फिर कॉपीराइट क्लेम आ जाता है या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाती है। इससे यह है कि आप अपने चैनल से कमाई नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको अपने ओरिजिनल कंटेंट डालना है। सॉन्ग मैंने आपको बताई दिए हैं, अगर आपको चाहिए तो आपको कहाँ से लेना है, यूट्यूब की लाइब्रेरी से लेना है, जो कि बिल्कुल फ्री सॉन्ग है, ठीक है। उन पर आपको किसी भी तरीके की यानी कि कम्युनिटी गाइडलाइंस या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक या फिर कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, क्योंकि वो यूट्यूब की ही तरफ से दिए गए हैं और आप उन्हें यूज कर सकते हैं अपनी वीडियोस में और आप उनसे कमाई भी कर सकते हैं और पूरी की पूरी कमाई अपनी जेब में आप यहाँ पर रख सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ से कट करेंगे। अब आखिर जो फेस नहीं दिखाना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि भाई हमें फ्री में कहीं से वीडियो मिल जाए, तो वो क्या करेंगे, आपको सिंपली जाना है क्रोम में और क्रोम में आपको लिख देना है फ्री वीडियो, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रोम ओपन करता हूँ और मैं यहाँ पर सर्च बार में लिख देता हूँ फ्री वीडियो। इस वेबसाइट को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। अब जिस भी कैटेगरी की आपको यहाँ पर वीडियो चाहिए वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपको ब्लॉगिंग से रिलेटेड चाहिए तो आप यहाँ पर ब्लॉगिंग से रिलेटेड यहाँ पर सर्च करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर ब्लॉगिंग से रिलेटेड यानी कि सर्च कर लेता हूँ। अभी डाउनलोड करके दिखाता हूँ आपको। ये फ्री डाउनलोडिंग है, किसी भी तरीके का वाटरमार्क या फिर कुछ भी नहीं आने वाला है, ठीक है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर डाउनलोड कर ली है ये वीडियो, ठीक है, देख पा रहे हैं एकदम बिल्कुल एचडी क्वालिटी इसमें है और आप यहाँ से वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, ये भी आपको प्ले स्टोर पर ही मिल जाएगी। इस एप्लीकेशन का नाम है you cut, ठीक है। हालांकि वीडियो एडिटिंग के लिए आपको वाटरमार्क वाला काइनमास्टर आपको प्ले स्टोर पर ही मिल जाएगा। अगर आप कुछ पैसे खर्च करना चाहते हैं तो आप वाटरमार्क हटा सकते हैं और आप बिना वाटरमार्क वाली एप्लीकेशन चाहते आपको प्ले स्टोर पर लिखना है you cut, ठीक है। इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, इसमें आप, आप यहाँ से उस वीडियोस को ले लेंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर फ्रेम को सेट करेंगे। इसका ट्यूटोरियल आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में जो आपका फ्रेम है वो सेट हो चुका है। इसी के साथ में अब आप यहाँ पर वॉइस दे सकते हैं, ठीक है, क्योंकि YouTube की जो पॉलिसी कहती है वो ये कहती है या तो आपकी वीडियो खुद की होना चाहिए या फिर आपकी उसमें आवाज होना चाहिए। कहने का मतलब है आपकी कुछ ना कुछ उसमें मेहनत की हुई होना चाहिए। यूट्यूब है वीडियो एडिटिंग के लिए नहीं मानता है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जैसे कि यहाँ पर बहुत सारी वीडियो आपको इसी तरीके से फ्री वाली डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपको जिस भी तरीके का कंटेंट बनाना है तो आप यहाँ पर बना सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर अब एक आवाज दे देता हूँ।
गाइस, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं डांस करते हुए आप किस तरीके से आप कुकिंग यहाँ पर कर सकते हैं और अपने आप को किस तरीके से फ्री रख सकते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर एक आवाज़ दी है और इसी के साथ में अब मैं इस वीडियो को यहाँ पर एक्सपोर्ट करूंगा। आप यहाँ पर आवाज़ के लिए कम अधिक भी कर सकते हैं, ठीक है, अपने हिसाब से यहाँ पर। उसके बाद में आपको यहाँ पर और भी कई सारे फीचर्स मिल रहे हैं। आप इसमें ग्रीन स्क्रीन का यूज कर सकते हैं, जैसे कि मैं इस पर जैसे कि मैं यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन ले लेता हूँ। सब्सक्राइबर्स का हमें बटन लगाना है तो हम क्रोमा की का भी इसमें ऑप्शन देखने को मिल रहा है और इसे हम तुनक कर देंगे आगे की तरफ, ठीक है। तो इससे यह है कि जो हमारा सब्सक्राइबर्स का बटन है वो भी यहाँ पर लग चुका है, ठीक है। अब आप देखेंगे इस तरीके से, तो जो आवाज है वो अभी नहीं आती होगी। मैं यहाँ से एक्सपोर्ट करता हूँ, आप देख पा रहे हैं इसमें फोर के तक की वीडियो कर सकते हैं, ठीक है। हमारी वीडियो यहाँ पर एक्सप्लोड हमारी वीडियो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो चुकी है। उसके बाद में हम इसे, आप इसे स्टार देना चाहें दे सकते हैं, नहीं देना चाहें तो आप यहाँ से कट कर सकते हैं। उसके बाद में इस वीडियोस को हमें अपलोड करना है, तो अपलोड कहाँ से करना है, यहाँ पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में अपने चैनल पर मैंने आपको बताया था ऊपर हमें यहाँ पर मिल जाएगा अपलोड करने का ऑप्शन वीडियोस का, देख पा रहे हैं। हम अपने चैनल के डैशबोर्ड पर आ चुके हैं। यहाँ पर हमें ये तीर वाला आइकन मिलेगा, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे और देख सकते हैं सिलेक्ट फाइल, ठीक है। हम अपनी फाइल्स के लिए यहाँ पर वीडियो के लिए सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं, परमिशंस को दे देंगे। हमने यहाँ से अपनी वीडियो अपलोड कर दी है, देख सकते हैं हमारी वीडियो है यहाँ पर अपलोड हो रही है, ठीक है। जूम करके देखेंगे 100% आप देख सकते हैं अपलोड हमारी हो चुकी है, प्रोसेसिंग होगी। इसके बाद में आपकी जिस भी तरीके की वीडियो है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे, ठीक है। अब टाइटल आपको यहाँ पर अपनी वीडियो से ही रिलेटेड देना है, और उसके बाद में यहाँ पर अपने डिस्क्रिप्शन में आपको आपने अपनी वीडियोस में क्या क्या बताया वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। प्ले लिस्ट आप अगर आप बनाना चाहें तो यहाँ से बना सकते हैं, क्रेडिट प्ले लिस्ट, ठीक है। इसी के साथ में जो आपकी वीडियो है वो बच्चों के लिए है कि नहीं है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद में शो पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर टैग, टैग भी आपको अपनी वीडियो से ही रिलेटेड डालना है। टैग आप अपने यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, इस पर मेरी पहली ही वीडियो बनी हुई है कि आपको अपनी वीडियोस में टैग किस तरीके से डालना है, तो उस वीडियो का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, उस वीडियोस को आप देख सकते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि मैंने टाइटल में लिख दिया है कुकिंग कैसे करें, कुकिंग सीखने का तरीका, इसी के साथ में कुकिंग टिप्स। अगर इन टॉपिक से रिलेटेड कोई भी सर्च करेगा यूट्यूब पर तो जो आपकी वीडियो है वहां पर चले जाएगी, ठीक है। और आपने यही वीडियोस में बताया है और जो भी बताया होगा आपके हिसाब से वीडियो के लाइक डिसलाइक आएंगे, लोगों को पसंद आएगी तो आपकी वीडियो है वो यूट्यूब भी आगे करेगा और लोगों के पास, नए नए लोगों के पास भेजेगा। इसी के साथ में जब भी आप अपनी वीडियो बनाएं तो उसमें लोग, लोगों से सब्सक्राइब और लाइक के लिए ज़रूर कहें, ताकि यह है कि आपका जो चैनल है वो तेज़ी से ग्रो होगा, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर वीडियो की नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक करेंगे। तो चलिए हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। उसके बाद में सबटाइटल्स का ऑप्शन आ जाता है, अगर आप डालना चाहें डाल सकते हैं। इसी के साथ में एंड स्क्रीन, तो हमारी दूसरी वीडियो नहीं है, यहीं से हम दूसरी वीडियो को इसके एंड स्क्रीन में लगा सकते हैं, ठीक है। आई, आई बटन लगा सकते हैं। तो अभी हमारी दूसरी वीडियो कोई भी नहीं है तो हम यहाँ से नहीं लगा सकते हैं अभी, ठीक है। जैसे ही आप दूसरी वीडियो डालेंगे तो आपको जो एंड स्क्रीन का ऑप्शन है वो भी शो हो जाएगा। इसी के साथ में ऐड कार्ड का भी ऑप्शन यहाँ पर शो हो जाएगा। वीडियो हमारी चेक हो चुकी है, किसी भी प्रकार की यहाँ पर दिक्कत नहीं है, सही का निशान आ चुका है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ से आप सेव कर देंगे। तो जो वीडियो है वो आपकी यहाँ पर बनकर और अपलोड यहाँ पर हो चुकी है। इसी के साथ में अब आपको दूसरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, Y T studio. Y T studio में आपको इस एप्लीकेशन अपनी मेल के लिए यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। वाई टी स्टूडियो में अपनी मेल के लिए यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद में आपको कंटेंट पर सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक थंबनेल बनाना है, ठीक है। अब इसके बाद आ जाता है कि थंबनेल किस तरीके से बनाना है, ठीक है। तो हम लोगो पिट एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर लेंगे। उसके बाद में थ्री लाइन पर सिंपली क्लिक करेंगे और यूट्यूब थंबनेल को यहाँ पर हम सिलेक्ट।
तो आपको कुकिंग से रिलेटेड एक यहाँ पर फोटो भी ले लेना है।
तो आपको एक कुकिंग से रिलेटेड एक फ़ोटो यहाँ पर ले लेना है और आप जो भी कुकिंग में बताना चाहते हैं वो आप यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर एक थंबनेल बना लिया है, ठीक है। तो आपको इसी तरीके से यहाँ पर बनाकर सेव कर लेना है। इस तरीके से इसमें थंबनेल बनाना बहुत ही इजी है, ठीक है।
कितने की होगी?
अब आपको अपने फ़ोन के अंदर वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है, नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे। कंटेंट पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अपनी वीडियो पर सिंपली क्लिक करेंगे, पेंसिल के आइकन पर सिंपली क्लिक करेंगे और आपको यहाँ से थंबनेल लगाना होगा। एक मिनट थंबनेल आपका अभी यहाँ पर ऐसे नहीं लगेगा। थंबनेल लगाने के लिए आपको अपना अकाउंट वेरीफाई कराना होगा यूट्यूब से, ठीक है। यूट्यूब से किस तरीके से अकाउंट वेरीफाई करते हैं तो यहाँ पर मिल जाए कस्टम थंबनेल, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, आपके सामने आ चुका है वेरिफिकेशन, ठीक है। वेरीफाई पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, यहाँ पर अपना नंबर डालेंगे, यहाँ पर टैक्स के थ्रू करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ पर टैक्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में गेट कोड पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, कोड को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है, आपके मोबाइल नंबर पर जाएगा और इस मोबाइल नंबर की फिर आपको कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी ज़िंदगी में, ठीक है। एक ही बार ज़रूरत पड़ती है तो वो आपको यहाँ पर नंबर डाल देना है। अब यहाँ पर नंबर आपको वो डालना है, अगर आपने पहले कभी चैनल बनाया था तो अगर आपका चैनल डिलीट हो चुका है और आपने उस नंबर को वेरीफाई कर लिया है तो उसको आपको यहाँ पर नहीं डालना है, नहीं तो यूट्यूब टारगेट करेगा और आपके इस चैनल को भी डिलीट कर देगा आगे चल के, ठीक है। तो आपको कोई नया नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। उसके बाद में जो कोड है वो हमारे नंबर पर आ जाएगा। तो हम यहाँ पर कुछ सेकंड अभी इंतजार करते हैं। कोड हमारा आ चुका है। कोड है यहाँ पर आठ दस नौ सौ सत्ताईस, ठीक है। आप देख सकते हैं phone number वेरीफाई हमारा हो चुका है। उसके बाद में अपना थंबनेल सिलेक्ट करेंगे, इस तरीके से ऐड कर देंगे, ठीक है। तो जो हमारी वीडियो का थंबनेल है वो भी यहाँ पर लग चुका है, हमारी वीडियो भी बन चुकी है, चैनल भी बन चुका है। इसी के साथ में अपने चैनल को प्रमोट किस तरीके से करेंगे, ठीक है। आप शॉर्ट वीडियो बनाइएगा, जो आपकी लॉन्ग वीडियो बन रही है उसी के आप शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो यूट्यूब शॉर्ट वीडियो को आगे कर रहा है। इसी के साथ में उसे आप एंड स्क्रीन पर लगा सकते हैं, ठीक है। अब एंड स्क्रीन पर किस तरीके से लगाना है वो आपको वहीं पर ऑप्शन मैंने बता दिया है किस तरीके से आपको लगाना है, ठीक है। हालांकि जब भी आप अपनी शॉर्ट वीडियो बनाएंगे तो किस चीज़ से रिलेटेड है वो ऑप्शन भी आएगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ, जैसे कि मैं इस वीडियो को यहाँ पर पब्लिश कर देता हूँ, ठीक है।
अब ये वीडियो हमारी पब्लिक शो हो चुकी है और इस वीडियो को कोई भी देख सकता है। आप पहली बार इस वीडियो को यहाँ पर शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के बीच में, और आप उनसे बोल दीजिएगा कि ये हमारा नया चैनल है, इन्हें इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करें, ठीक है। इससे यह है कि आपकी वीडियो ज़्यादा चलेगी तो यूट्यूब को लगेगा हाँ कि ये वीडियो अच्छी बन रही है, ठीक है। शुरू शुरू में देखो हर कोई थोड़ी बहुत गलत वीडियो बनाता है, बाद में जैसे ही काम करते जाते हैं आपकी वीडियो में सुधार आता जाता है, ठीक है। मेरा भी शुरू में यही हाल था, ठीक है। तो हमारी जो वीडियो है वो यहाँ पर बन चुकी है। उसके बाद में अब आपको शॉर्ट वीडियो बनाना है, तो शॉर्ट वीडियो बनाने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और आपको प्लस, प्लस के आइकन पर सिंपली क्लिक करेंगे, क्रिएटर शॉर्ट, ठीक है। आपको यहाँ पर वीडियो का टाइटल डाल देना है, ठीक है। जो भी वीडियो का टाइटल है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। अब आपके सामने आ रहा है रिलेटेड वीडियो, ठीक है। तो आपकी कौन सी रिलेटेड वीडियो है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहीं से ही आप उस वीडियो को एंड में लगा सकते हैं और ये शॉर्ट वीडियो उसे भी प्रमोट करेगी जो आपकी लॉन्ग वीडियो है, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर कर सकते हैं। इसी के साथ में प्रमोट करने के लिए आप अपनी फेसबुक पर वीडियोस को भी शेयर कर सकते हैं, ग्रुप में शेयर कर सकते हैं। तो ये फ्री तरीके हैं, पेड तरीका है, आप अपनी वीडियो के ऊपर कैंपेन भी चला सकते हैं। तो कैंपेन तभी चलाएं जब आपकी 10 से 15 वीडियो अपलोड हो जाएं। मैं इसे हटा देता हूं, इस वीडियोस को हटा दिया है। तो इस तरीके से आप अपना चैनल बना सकते हैं, वीडियो अपलोड कर सकते हैं, थंबनेल लगा सकते हैं। आप जान लेते हैं कि आप आपकी वीडियो से किस तरीके से कमाई आएगी, ठीक है। तो जैसे ही आपके जो चैनल है, आपके चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स और इसी के साथ में 4000 घंटे कंप्लीट हो जाएंगे 365 दिन में, तो आपका चैनल है वो मोनेटाइजेशन के लिए तैयार हो जाएगा। तो आप अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेजेंगे, इसी के साथ में आपके चैनल को चेक किया जाएगा और यूट्यूब की टीम चेक करके अगर आपके चैनल पे सब कुछ रियल कंटेंट पाए जाते हैं तो आपकी चैनल को मोनेटाइजेशन कर दिया जाएगा। और जैसे ही मोनेटाइजेशन कर दिया जाएगा आपके पास मेल आ जाएगा कंग्रेचुलेशंस, ठीक है। जैसे ही कंग्रेचुलेशंस का मेल आ जाता है तो उसके बाद में जो आपकी कमाई है वो यहाँ पर शुरू हो जाएगी। तो किस तरीके से शुरू हो जाती है, किस तरीके से कमाई दिखती है, वो चलिए हम देख लेते हैं। क्योंकि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो व्यूज है वो हमारे अलग दिख रहे हैं, वॉच टाइम है वो अलग दिख रहा है और सब्सक्राइबर्स है वो अलग दिख रहे हैं और जो एस्टिमेटेड रेवेन्यू है वो हमारा यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है, डॉलर में। इसी के साथ में अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस चैनल पर आप सीख सकते हैं कि आखिर हमें किस तरीके से इन्वेस्ट करना चाहिए और इसी के साथ में काफ़ी अर्निंग से रिलेटेड जो वीडियो है वो आप इस चैनल पर देखकर और अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। उसके बाद में आप यहाँ पर अर्न पर ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आपके जो भी डॉलर होंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। जैसे ही आपके 100 डॉलर हो जाते हैं आप अपने bank account में ले सकते हैं। इसमें किस तरीके से bank account अटैच करना है वो मैंने आपको पिछली वीडियोस में बता ही दिया है, या फिर आप यूट्यूब पर भी ये वीडियो देख सकते हैं कि आखिर यूट्यूब से अपना bank account लिंक किस तरीके से करें। उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हैं वो सारे टूल यहाँ पर हट चुके हैं जो कि आ रहे थे कि आपको 1000 सब्सक्राइबर्स करना है, 4000 घंटे कंप्लीट करना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने चैनल को बना सकते हैं और कमाई कर सकते हैं। तो मैंने आज की इस वीडियो में आपको बताया कि आप अपने चैनल को किस तरीके से शुरू कर सकते हैं और किस तरीके से वीडियो बना सकते हैं, किस तरीके से अपलोड कर सकते हैं, किस तरीके से थंबनेल बना सकते हैं और किस तरीके से पैसे हैं जो कि आपके जेब में आएंगे। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।